हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें मोबाइल की लत लग चुकी है और चौंकाने वाली बात यह है कि कुछ लोगों को तो इसकी जानकारी भी नहीं होती कि वह दरअसल Mobile Addiction के शिकार हो चुके हैं। इसलिए Mobile Addiction की संख्या में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और यह बीमारी केवल सिर्फ एक आयु वर्ग तक सीमित नहीं है, बल्कि यह बच्चों से लेकर जवान और बूढ़े लोगों को भी अपना शिकार बना रही है। इसलिए अगर आप समय रहते Mobile Addiction के बारे में जान चुके हैं तो यह आपके लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अधिकतर लोगों को तो इसका ज्ञान ही नहीं है, जिसके कारण वह मोबाइल के और आदी होते जा रहे हैं। इसलिए अगर आप समझ चुके हैं कि आप Mobile Addiction के प्रभाव में आ चुके हैं तो अब आपके लिए बेहद ज़रूरी है कि आप मोबाइल लत से कैसे पीछा छुड़वाएं, इसकी जानकारी भी होनी चाहिए। आज हम आपको Mobile Addiction क्या है और मोबाइल की लत या फिर मोबाइल से कैसे दूर रह सकते हैं, इसके बारे में विस्तार से बताने वाले हैं। इसलिए इस video को आप अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। मोबाइल फ़ोन की चुनौतियाँ और समाधान। आज हम मोबाइल युग के दौर से गुजर रहे हैं, जिसमें प्रायः हर व्यक्ति मोबाइल का उपयोग करता है। क्या मजदूर, क्या रिक्शा वाला, क्या बच्चा, क्या बूढ़ा, हर व्यक्ति एवं आयु वर्ग इसकी गिरफ्त में है। इसमें युवाओं और किशोरों की एक पीढ़ी तो ऐसी है जिसका जन्म ही इसके गोद में हुआ, जिसको मोबाइल पीढ़ी नाम दिया जा रहा है। इसके तो जैसे जीवन का सार ही मोबाइल में छिपा हुआ है, इसके बिना यह जीवन की भी कल्पना भी नहीं कर सकती। इस समय स्मार्टफोन के 69.9 करोड़ उपभोक्ताओं के साथ भारत विश्व में दूसरे स्थान पर है। चीन इससे दुगनी संख्या के साथ पहला स्थान रखता है। अमेरिका 27.5 करोड़ संख्या के साथ तीसरे स्थान पर है। सन 2021 तक भारत में 76 करोड़ प्रयोगकर्ता होने का अनुमान है। भारत में सन 2015 में 18.21 प्रतिशत जनसंख्या स्मार्टफोन रखती थी, जो सन 2017 तक 25 प्रतिशत हो गई। ग्रामीण भारत में इसकी संख्या तीव्र गति से बढ़ रही है। सन 2015 में ग्रामीण भारत में स्मार्टफोन की पहुंच मात्र पाँच प्रतिशत थी, जो 2018 तक बढ़कर 25 प्रतिशत हो गई। ग्रामीण भारत में 2018 में 35 प्रतिशत वृद्धि देखी गई, वहीं शहरी क्षेत्रों में यह मात्र सात प्रतिशत रही। एक अनुमान के अनुसार अगले दो वर्षों में उपभोक्ताओं की संख्या बयासी करोड़ तक पहुंचने वाली है। देश में किशोर एवं युवा तो स्मार्टफोन के उपयोग को लेकर दीवानगी की हदें पार कर रहे हैं। एक अनुमान के हिसाब से देश के 80 प्रतिशत कॉलेज या विश्वविद्यालय जा रहे विद्यार्थी स्मार्टफोन का उपयोग कर रहे हैं। भारत के युवाओं पर हुए एक शोध अध्ययन से यह तथ्य उभर कर आया है कि वे दिन में लगभग 150 बार फ़ोन चेक करते हैं और औसतन चार से सात घंटा उस पर बिताते हैं। इसमें 14 प्रतिशत स्मार्टफोन का प्रयोग तीन घंटे या इससे कम करते हैं, जबकि तिरसठ प्रतिशत युवा चार से सात घंटे इसका उपयोग करते हैं। तेईस प्रतिशत युवा तो आठ घंटे से अधिक समय मोबाइल के साथ बिता रहे हैं। इस शोध के लिए बीस केंद्रीय विश्वविद्यालय के 200 विद्यार्थियों का सर्वेक्षण किया गया था। आश्चर्य नहीं कि मोबाइल के अत्यधिक उपयोग के कारण कई तरह की शारीरिक एवं मानसिक विकृतियाँ पनप रही हैं। सर दर्द, कान में दर्द, गर्माहट का एहसास, थकान, आँखों में खिंचाव जैसे शारीरिक लक्षण आम हो गए हैं। वाहन चलाते समय फ़ोन को दुर्घटना का एक प्रमुख कारण माना जा रहा है। इसके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विकिरणों के कारण रैम नींद कम हो जाती है, जिसके कारण नींद संबंधी विकार पनप रहे हैं। शुक्राणु की गुणवत्ता तक को प्रभावित होते देखा जा रहा है। यह हमारे स्नायिक संस्थान को प्रभावित करता है और कैंसर का भी कारण बन सकता है। स्मार्टफ़ोन की लत के कारण मानसिक स्वास्थ्य बिगड़ रहा है और जीवन की गुणवत्ता में गिरावट आ रही है। सर दर्द सबसे आम लक्षण पाया गया है। इसके बाद चिड़चिड़ापन और क्रोध का नंबर आता है। एकाग्रता की कमी, शैक्षणिक उपलब्धि में गिरावट, उद्विग्नता आदि अन्य मानसिक लक्षण है। मोबाइल का अत्यधिक उपयोग व्यक्ति को अकेलेपन अकेलेपन का तीव्र एहसास देता है और आत्मसम्मान के भाव को भी न्यून करता है। युवा पीढ़ी में आगे बढ़ने की अधीरता और किसी की कीमत पर, किसी भी कीमत पर पहचान बनाने का फितूर एक चिंता का विषय है। इस जल्दबाजी में उससे कई तरह की गलतियाँ हो जाती हैं। इसके चलते साइबर अपराध के मामले भी बढ़ रहे हैं। कुछ युवा hacking, trolling, phishing, cyber bullying आदि के शिकार हो रहे हैं तो कुछ युवा ऐसे मामलों में संलिप्त पाए जा रहे हैं। सोशल मीडिया में दोस्तों की भरमार है, लेकिन इसके बावजूद वे भीड़ में स्वयं को अकेला पाते हैं और अवसाद के शिकार हो रहे हैं। कई स्थानों पर तो आत्महत्याओं तक के मामले सामने आ रहे हैं। साइबर बुलिंग किशोरों से जुड़ा एक बड़ा साइबर अपराध है। भारत जिसमें विश्व में तीसरे स्थान पर आता है। इसके कारण आत्महत्या जैसी घटनाएँ बढ़ रही हैं। विद्यार्थियों में उग्रता व हिंसा की भावना में इसके कारण वृद्धि हो रही है। उनका आत्मविश्वास कम हो रहा है तथा वे अवसाद का शिकार हो रहे हैं। मोबाइल के दुरुपयोग के चलते युवाओं में आपराधिक प्रवृत्तियों को पनपते देखा जा रहा है, जिसके कारण कई शैक्षणिक संस्थानों में मोबाइल पर आंशिक या पूर्णतया बैन तक की बातें हो रही हैं। स्मार्टफ़ोन की उपयोगिता को देखते हुए इस पर बैन की जगह इसका सही उपयोग समय की मांग है। युवा विद्यार्थियों के संदर्भ में यह और भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इंटरनेट और मोबाइल के अधिक प्रयोग से एकाग्रता कम हो रही है और वे चीज़ों को जल्द भूलने लग लग रहे हैं। इससे उनकी चेतनता भी प्रभावित हो रही है। मानसिक शिथिलता की अवस्था में फिर उनका लक्ष्य के प्रति समर्पण और धारणा शक्ति कमज़ोर पड़ते हैं। मोबाइल के शिक्षा से संबंधित प्रयोग को जानते हुए भी विद्यार्थी अधिकांश समय संगीत सुनने या मोबाइल गेम खेलने में, अपने दोस्तों से चैटिंग करने या सोशल मीडिया में खोए रहने में बिता रहे हैं। कुल मिलाकर मोबाइल उनकी पढ़ाई में एक व्यवधान के रूप में सामने आ रहा है, जिसमें वे अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। जीवन के महत्वपूर्ण कार्यों की कीमत पर वे आभासी जगत में विचरण कर रहे होते हैं। चौबीस घंटे मोबाइल से चिपके रहने के कारण उद्विग उद्विग्नता, तनाव और अवसाद जीवन के अंग बनते जा रहे हैं। मन की इस अस्थिर एवं असंतुलित अवस्था में विद्यार्थी अपने लक्ष्य का सही निर्धारण नहीं कर पाते तथा अध्ययन में चूक हो जाती है। अपना फ़ोन सदा सामने होने के कारण वे सही ढंग से सो भी नहीं पाते, लगातार फ़ोन चेक करते रहते हैं।
जिस कारण सोने के बावजूद तनाव से मुक्त नहीं हो पाते। ऐसे में स्मार्टफ़ोन का सही उपयोग एक चुनौती की तरह सामने है। इसके लिए कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो इसका उचित लाभ उठाया जा सकता है। आवश्यक है कि सोने से पहले फ़ोन का उपयोग न करें। फ़ोन से अनावश्यक ऐप्स को हटा दें। सप्ताह में एक दिन मोबाइल बंद रखें। रात को सोते समय फ़ोन का स्विच ऑफ़ कर दें या इसे फ़्लाइट मोड में रखें, जिससे इसमें किसी तरह की नोटिफिकेशन नहीं आ पाएँगे और प्रातः उठने पर शांति से अपनी दिनचर्या का शुभारंभ हो सकेगा। इसमें फ़ोन एडिक्शन ट्रैकर ऐप्स लगा सकते हैं, जिससे पता चले कि सप्ताह भर में कितना समय मोबाइल मोबाइल में व्यतीत हुआ है, जिसका अन्यथा अंदाज नहीं रहता। इसके आधार पर इसके अत्यधिक उपयोग पर अंकुश लगाया जा सकता है। वस्तुतः यह समय युवाओं एवं किशोरों के सजग सचेत होने का है। माता पिता एवं अभिभावकों का इसमें सहयोग अपेक्षित है, जिससे नई पीढ़ी मोबाइल के मायावी जाल में फंसकर अपने जीवन को अंधकार की ओर न ढकेले। स्मार्टफ़ोन एक तरह की दुधारी तलवार की तरह है। इसका सदुपयोग बन पड़ा तो यह सृजन की असीम संभावनाएँ लिए हुए हैं और यदि इसका दुरुपयोग होता है तो यही व्यक्ति की हर तरह की बर्बादी के सभी सरंजाम भी साथ लिए हुए है। प्रश्न एक ही है कि हम कितने स्मार्ट ढंग से इस स्मार्टफ़ोन की मायावी चुनौतियों से जूझने के लिए तैयार हैं। धन्यवाद।